Hi guys, welcome back to our channel CA Knowledge Portal. मेरा नाम है Sanchit Grover एंड आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं CA Inter के पेपर नंबर फोर यानी Taxation के बारे में। इस सब्जेक्ट के अंदर ऐसी क्या चीजें हैं जो इसको यूनिक बना देती हैं, जो इसको बाकी सारे सब्जेक्ट्स ऑफ CA Inter से डिफरेंशिएट कर देती हैं। तो क्या-क्या पॉइंट्स हैं जो ध्यान में रखने पड़ेंगे स्टूडेंट्स को इस सब्जेक्ट की प्रिपरेशन करने के लिए, वो डिस्कस करेंगे इस वीडियो में एंड साथ-साथ डिस्कस करेंगे आपकी क्या अप्रोच होनी चाहिए अगर आप इस सब्जेक्ट के अंदर exemption target कर रहे हैं आने वाले एग्जाम में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी चीज बता दूं, अगर अभी तक आपने क्लासेस स्टार्ट नहीं करी हैं तो हमारा जो बैच है इन, इनकम टैक्स और जीएसटी का, वो अभी लास्ट वीक ही स्टार्ट हुआ है, अभी हार्डली तीन क्लासेस हुई हैं उसके अंदर। तो आपने अभी तक ये बैच अगर ज्वाइन नहीं किया आप ज्वाइन कर सकते हैं। ऑन ऑफलाइन बैच चल रहा है इस समय लक्ष्मी नगर में, उसी की लाइव स्ट्रीमिंग चल रही है एंड उसी की गूगल ड्राइव में भी हम क्लासेस प्रोवाइड कर रहे हैं। बैच की डिटेल्स के लिए आप इन नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए अब जरा आगे बढ़ते हैं, एक एक करके डिस्कस करते हैं कि what are the unique features of Taxation subject. सबसे पहली चीज, आज तक हमें आदत है या तो हमारे सब्जेक्ट प्रैक्टिकल होते हैं या डिस्क्रिप्टिव बोल लूं या थ्योरेटिकल होते हैं। जैसे एग्जांपल लेते हैं, CA Inter के अंदर आपका अकाउंटेंसी का सब्जेक्ट, आपका cost accountancy, cost and management accounting का सब्जेक्ट, आपका सेकंड ग्रुप में एडवांस्ड अकाउंटिंग का सब्जेक्ट और आपका financial management and to some to some extent economics और फाइनेंस का सब्जेक्ट। यहां पर आपको टिपिकली प्रैक्टिकल क्वेश्चन दिखते हैं जिसका आपको आंसर करके आना होता है। अच्छा, जब आप प्रैक्टिकल क्वेश्चन सॉल्व कर रहे होते हैं अकाउंट्स वगैरह के अंदर, तो क्वेश्चन को सॉल्व करते समय आप अपनी कॉमन सेंस भी लगा रहे होते हैं एंड कुछ वो बेसिक कॉन्सेप्ट्स अकाउंट्स के, फाइनेंशियल मैनेजमेंट के, कॉस्ट अकाउंटिंग के जो आपने समझे होते हैं उन्हें भी अप्लाई करते हैं। This is called, that is why we call them practical subject, क्योंकि हमें वहां पे प्रैक्टिकली उस क्वेश्चन को करना है। दूसरी तरफ आते हैं हमारे subjects like audit, subjects like corporate and allied law, EIS, SM। यहां पर जो क्वेश्चंस होते हैं, हो सकता है यहाँ पे केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन आए, मगर केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन को भी आंसर करते समय आपको प्रोविजंस ऑफ द लॉ पता होने चाहिए। तो आप पहले प्रोविजंस ऑफ लॉ लिखते हैं, फिर अपनी कंक्लूजन बताते हैं। तो कहीं ना कहीं यहां पर ना, जब तक आप प्रोविजंस को याद नहीं कर करेंगे तब तक वो आंसर नहीं दे पाएंगे। इसलिए मैं हम इनको आमतौर पर डिस्क्रिप्टिव या थ्योरेटिकल पेपर देते हैं, बोलते हैं। अब बात करते हैं Taxation subject की। Taxation दोनों में से कौन सी कैटेगरी में फॉल करता है? मजे की बात यह है, Taxation दोनों ही कैटेगरी में फॉल नहीं करता, क्योंकि वो दोनों से थोड़ा सा डिफरेंट है। सर कैसे, क्या बात कर रहे हो, ना तो वो प्रैक्टिकल है ना वो थ्योरेटिकल है। मैं आपको ना Taxation का एक बार पेपर दिखाता हूं। ये Taxation का पेपर है दिसंबर इक्कीस का, जो अभी अटेम्प्ट गया। अगर आप इस पेपर को देखेंगे, पहली झलक में ये पेपर क्या लग रहा है आपको, प्रैक्टिकल लग रहा है या डिस्क्रिप्टिव लग रहा है? जिस तरह का क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिला तो देख के लग रहा है ये तो अकाउंटेंसी जैसा पेपर होगा, क्योंकि यहां पर तो बिल्कुल जैसे वहां पे प्रॉफिट एंड लॉस बना होता था, यहां भी पीएनएल बना हुआ है।
मगर यहां पर और कोई अकाउंटेंसी जैसे प्रैक्टिकल सब्जेक्ट में एक डिफरेंस है। अकाउंटेंसी में जब आप क्वेश्चन सॉल्व करते हैं ना, नो डाउट थोड़े बहुत कॉन्सेप्ट यूज हो रहे हैं, बट मेनली आप अपनी कॉमन सेंस लगा लेते हैं कि ये चीज हमने डेबिट करनी है, ये क्रेडिट करनी है। एक over a period of time accountancy के कुछ प्रिंसिपल्स आपके दिमाग में भरे गए हैं जिनको अप्लाई करके आप वो क्वेश्चन अगर पहली बार भी कर रहे हैं कर सकते हैं। मगर इनकम टैक्स और जीएसटी में अगर आप कोई प्रैक्टिकल क्वेश्चन कवर अप कर रहे हैं, वहां पर every step that you do in that question, every step that you do while solving that question has to be backed by law. यानी कि यहां पर है क्या, just like any other law, यहां पर आप इनकम टैक्स एक्ट पढ़ेंगे, इनकम टैक्स रूल्स पढ़ेंगे, जीएसटी एक्ट पढ़ेंगे, जीएसटी रूल्स पढ़ेंगे, मगर उसको डायरेक्टली आपको क्वेश्चन के अंदर अप्लाई करना है और क्वेश्चन में हर स्टेप पर आपके दिमाग में क्लिक करना चाहिए ये स्टेप में मुझे क्या करना है, and it has to be backed by a section. So basically ये ना तो प्योरली प्रैक्टिकल हो गया ना ही प्योरली डिस्क्रिप्टिव, क्योंकि यहां पर आप पढ़ तो लॉ रहे हो, जस्ट लाइक कंपनीज एक्ट, आपने Foundation में कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पढ़ा, एलएलपी पढ़ा, यहां पर भी आप एक्ट पढ़ोगे, इनकम टैक्स एक्ट, सीजीएसटी एक्ट, मगर उसको डायरेक्टली अप्लाई कर दो ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन में। So that is the interesting part here कि ये आपको लॉ की तरह से भी पढ़ना है और उसको अप्लाई भी करना है। एंड यहीं पर ही हमारा चैलेंज भी आता है कि लॉ को याद रखना भी है और उसको अप्लाई भी करना है, समझे। नेक्स्ट चीज जो यहां पर डिफरेंट है, Taxation subject जो हमारा CA Inter का है, 100 मार्क्स का है, जिसमें 60 मार्क्स इनकम टैक्स के हैं, 40 जीएसटी के हैं। इस सब्जेक्ट का करंटली जो आईसीएआई का सिलेबस है वो CA Inter के किसी भी सब्जेक्ट के कम से कम 1.5 से 2 गुना है। अगर आप हैवी सब्जेक्ट्स उठा लो वहां के कॉस्ट अकाउंटेंसी, अकाउंटेंसी, उनसे 1.5 गुना मान लो, और subjects like audit, EIS, SM, corporate law and allied law, उनके तो डबल सिलेबस है इसका, which is represented by the fact that आप अगर आईसीएआई का स्टडी मैट देखोगे इनकम टैक्स जीएसटी का, आपको वहां से पता लग जाएगा। हमारे जो मटेरियल हम देते हैं अपनी क्लासेस के अंदर, 3 फुल फ्लेश्ड बुक्स जाती हैं apart from separate question banks, तो आपके पास स्टडी मटेरियल देख के पता लग जाता है कि इसकी वेटेज बहुत ज्यादा होने वाली है, एंड अकॉर्डिंगली इस पे टाइम भी बाकी सारे सब्जेक्ट्स के मुकाबले हमें ज्यादा लगाना पड़ता है। मैं आपको बताऊं, ऑन एन एवरेज बाकी सब्जेक्ट्स के अंदर आपकी कितनी क्लासेस होती होंगी, 70, 80 हद से हद, यहां पर अप्रोक्सीमेटली 100 क्लासेस आपकी कम से कम लगती हैं। 35, 36 क्लासेस मिनिमम आप जीएसटी मान के चलो, और इनकम टैक्स में भी अप्रोक्सीमेटली 75 क्लासेस मान के चलो, तो more than 100 classes on an average लगती हैं इसको, क्योंकि इसका सिलेबस बहुत ज्यादा है। ठीक है जी। थर्ड चीज जो इसको यूनिक और डिफरेंट बनाती है वो ये है कि जब आप इसको पढ़ रहे होते हो तब तो बहुत मजा आ रहा होता है, क्योंकि आपको प्रोविजन सिंगल सिंगल चैप्टर में जब चल रहे होते हो याद हो रहे होते हैं, प्रोविजन पढ़ते हो उसे क्वेश्चन में अप्लाई करते हो, आपको लगता है सब बढ़िया चल रहा है। इशू तब आता है जब आपको एक साथ ये सारे प्रोविजंस याद रखने पड़ते हैं और एक साथ सारे प्रोविजन एक ही क्वेश्चन में अप्लाई करने पड़ते हैं। और आईसीएआई भी बहुत मजे लेता है, एक क्वेश्चन बनाता है 14 मार्क्स का जिसके अंदर वो कम से कम 5-6 चैप्टर्स को टच कर देता है। केस सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चन पूछता है एक ही एमसीक्यू के अंदर, तीन चार एमसीक्यूज बनाता है, उसके अंदर तीन चार चैप्टर्स को मिक्स कर देता है। तो आईसीएआई वही करता है जो आपके साथ रियल लाइफ में होता है। जब रियल लाइफ में कोई क्लाइंट आता है तो उसकी प्रॉब्लम को सॉल्यूशन करने के लिए, उसकी टैक्स लायबिलिटी निकालने के लिए आपको सारे चैप्टर, सारे प्रोविजन दिमाग में रखने पड़ते हैं। And that's what ICAI tries to do with you. मगर एज अ स्टूडेंट हमारे लिए चैलेंज हो जाता है इतने सारे प्रोविजंस को एक साथ दिमाग में कैसे रखें। This is point number three जो इसको अलग बनाता है सबसे। पॉइंट नंबर फोर, ये वन ऑफ those subjects है जो हर समय अमेंड होता रहता है। क्यों? क्योंकि उधर से पार्लियामेंट हमारे एक्ट बदलती रहती है, उधर से गवर्नमेंट रूल्स बदलती रहती है। तो this is one such subject जो कंटिन्यूअसली अमेंड होता रहता है। नो डाउट आईसीएआई एक कट ऑफ डेट रखती है। अगर आप नवंबर में एग्जाम दे रहे हो तो उसके लिए वो कट ऑफ डेट क्या रखती है, थर्टीएथ ऑफ अप्रैल, यानी नवंबर 2022 वाले बच्चे 30 अप्रैल 2022 तक की अमेंडमेंट्स करेंगे। सिमिलरली अगर आप मई अटेम्प्ट टारगेट करते हो तो मई से पहले वाला थर्टी फर्स्ट अक्टूबर, एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप मई 2023 अटेम्प्ट, अ, अ, के बारे में सोच रहे हो तो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2022 यहां तक की अमेंडमेंट्स है। तो आईसीएआई ने कट ऑफ डेट डिसाइड कर रखी है, मगर ये अमेंडमेंट्स आपको ट्रैक करते रहनी पड़ती हैं। एंड एक बार आपने पेपर दे दिए उसके बाद भी आपको अमेंडमेंट्स ट्रैक करते रहनी पड़ेंगी, क्योंकि अगर आपने उन अमेंडमेंट्स को ट्रैक नहीं किया, बाय द टाइम आप सीए बनेंगे Taxation लॉ पुराना हो जाएगा। तो that makes it quite different from others. Accountancy कोई बदलती नहीं है, कॉस्ट अकाउंटेंसी बदलती नहीं है, कॉर्पोरेट लॉ कभी कभार बदलता है बट इतना नहीं बदलता, ईआईएस एसएम ऑडिट तो बिल्कुल ही नहीं बदलते, ऑडिट में कभी कभार कोई फॉर्मेट में चेंज आ गया तो आ गया, बट ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको डेफिनेटली पता है हर थोड़े दिन बाद बदल जाएगा। फिफ्थ पॉइंट जो इसको डिफरेंट बनाता है वो क्या है, चाहे आपको ये सब्जेक्ट पढ़ाई करते समय अच्छा लगे या ना लगे, टोटल सीए कोर्स के अंदर 1600 मार्क्स का Taxation subject होता है। सर कैसे? CA Inter पे 100 मार्क्स, सीए फाइनल में डायरेक्ट टैक्स का पेपर अलग होता है 100 का, इनडायरेक्ट टैक्स का 100 मार्क्स का अलग होता है, और सीए फाइनल में एक ऑप्शनल सब्जेक्ट होता है, 5 में से एक सब्जेक्ट को सिलेक्ट करना होता है, वहां पर भी अगर आप इंटरनेशनल Taxation सेलेक्ट कर देते हैं तो 100 मार्क्स उसके हो गए। तो 300 मार्क्स सीए फाइनल पे, 100 मार्क्स CA Inter पे। बिलीव मी आपको ये सब्जेक्ट पसंद है या नहीं, मगर सीए बनने के लिए ये बहुत जरूरी है। और मैं तो कह रहा हूं सीए बनने छोड़ो, सीए बनने के बाद भी प्रैक्टिकली बहुत जरूरी है। क्यों? अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो आपकी large chunk of revenue Taxation practice से आएगी। चाहे आप मिक्स ऑफ एवरीथिंग करते हो, आप ऑडिट भी करते हो, बैंक ऑडिट भी करते हो, आप लोगों को, अ, कंसल्टेंसी भी देते हो, मगर Taxation आपके रेवेन्यू का एक बहुत बड़ा हिस्सा बनेगा, चाहे वो एक छोटी सी प्रैक्टिस हो, चाहे वो आज बिग फोर की प्रैक्टिस हो। और ऑन the other hand अगर आप जॉब करते हो, किसी भी फील्ड में जॉब करोगे, डायरेक्टली इनडायरेक्टली Taxation आपको इंपैक्ट करेगा ही। तो ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो पूरी जिंदगी आपका साथ नहीं छोड़ेगा। ठीक है जी, ये तो मैंने आपको पांच चीजें बताई जो ये बाकी सब्जेक्ट, अ, से इसको हटके बनाती है। अब जरा डिस्कस करते हैं सर इस, इस यूनिक फीचर्स को ध्यान में रखते हुए हमें इसकी तैयारी कैसे करनी है। सबसे पहली चीज, जब पहली बार आप तैयारी करोगे Taxation subject की, आपके पास इसको पढ़ने की दो अप्रोचेज हो सकती हैं। पहले मैं बताता हूं अप्रोच नंबर वन जो मोस्टली बच्चे यूज करते हैं। वो क्या करते हैं, वो इसको किसी लॉ की तरह पढ़ना शुरू कर देते हैं, वो प्रोविजन पढ़ते हैं, प्रोविजंस को याद करने की कोशिश करते हैं और फिर उन प्रोविजंस को याद कर लोगे, फिर उसको क्वेश्चन में अप्लाई करने की कोशिश करोगे।
सर ठीक तो है ये अप्रोच, इसमें दिक्कत क्या है? इसमें दिक्कत ये है, अगर आप प्रोविजंस को याद करने की कोशिश करते चले जाओगे, आपका माइंड एक हद के बाद उन प्रोविजंस को याद कर ही नहीं पाएगा। एंड फिर वही प्रॉब्लम आएगी जो मैंने अभी गिनवाई, आपस में शॉर्ट सर्किटिंग हो रही होगी, याद ही नहीं आ रहा होगा, बैठे होगे क्वेश्चन के अंदर यार कुछ तो था मगर याद नहीं आ रहा, फिर आप कहोगे सिलेबस बहुत ज्यादा है, फिर आप कहोगे ये सब्जेक्ट बहुत मुश्किल है। दूसरी अप्रोच सुनो, दूसरी अप्रोच ये है कि हर प्रोविजन के पीछे एक कहानी होती है, एक लॉजिक होता है। अगर कोई प्रोविजन अमेंड हुआ है, अगर कोई प्रोविजन के बाद कोई फर्दर नया सेक्शन लाया गया है, उसके पीछे कोई ना कोई कहानी होती है। अगर आप उस कहानी को समझोगे, उस लॉजिक को समझोगे, तो बिलीव मी आपको वो प्रोविजन कभी भूलेगा नहीं। हो सकता है आप सेक्शन नंबर, रूल नंबर भूल जाओ, मगर वो प्रोविजन आपको कई सालों तक नहीं भूलेगा। तो what you need to do is आपको Taxation के लॉजिक समझने की कोशिश करनी है। हमारी क्लासेस के अंदर जो मेरी अप्रोच रहती है वो हमेशा ये रहती है कि मैं बच्चों को सिचुएशन बनाकर देता हूं और फिर बच्चों से पूछता हूं अगर आप लॉ मेकर होते तो यहां पर लॉ क्या बनाते। एंड बिलीव मी, जब आप अपना दिमाग लगाना शुरू करते हो ना, वो प्रोविजन आपने जब लॉ मेकर के पर्सपेक्टिव से सोचा होता है, उसके पीछे की कहानी पड़ी होती है, वो प्रोविजन आपको लंबे समय तक याद रहता है और उसको प्रैक्टिकल क्वेश्चन में भी अप्लाई करने में बहुत हेल्प मिलती है। तो इस चीज को ध्यान रखना, आपको अपनी अप्रोच बदलनी पड़ेगी, आपको प्रोविजंस के पीछे की कहानी समझनी पड़ेगी। सेकंड चीज, सर ठीक है प्रोविजन समझ लिया डिटेल के अंदर, मगर उनको प्रैक्टिकल क्वेश्चन में अप्लाई कैसे करेंगे? It is all about practice. आपको ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस करके देखने पड़ेंगे, चाहे वो प्योरली प्रैक्टिकल क्वेश्चन हो, चाहे वो केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन हो, और जितने ज्यादा क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस करोगे उतनी ज्यादा आपकी आदत बनेगी। सर अगर मैं ज्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करूंगा, मैं आईसीआई के सारे आरटीपी, एमटीपी सब कर दूंगा, तो क्या वही क्वेश्चन पेपर में आ जाएंगे? Let me tell you, Taxation एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें क्वेश्चन कभी रिपीट नहीं होते हैं। आपके अकाउंटेंसी में हो सकता है वही स्टडी मैट जैसा एक क्वेश्चन आ जाए, कॉस्ट अकाउंटेंसी में हो सकता है लगभग वही क्वेश्चन जो आज से चार साल पहले आया था वो वैसे का वैसा रिपीट हो जाए, ऑफ कोर्स अलग फिगर से, मगर Taxation में कभी क्वेश्चन रिपीट नहीं होते, हमेशा एक नया तरह का क्वेश्चन होता है। तो सर जब क्वेश्चन रिपीट नहीं होते तो प्रैक्टिस करने के लिए क्यों बोल रहे हो? आई एम नॉट सेइंग आप प्रैक्टिस इसलिए कर रहे हो क्योंकि वो क्वेश्चन रिपीट होंगे, आई एम सेइंग बिकॉज जितनी ज्यादा बार प्रैक्टिस करोगे उतना ज्यादा माइंड ट्रेन हो जाएगा उन प्रोविजंस को अप्लाई करने के लिए, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा कि जब क्वेश्चन देखते हैं और इतने सारे प्रोविजन दिमाग में होते हैं उन्हें अप्लाई कैसे करते हैं। इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, हम क्या करते हैं अपनी क्लासेस के अंदर अलग से जीएसटी का क्वेश्चन बैंक प्रोवाइड करते हैं, जिसके अंदर आईसीआई के स्टडी मैट के सारे क्वेश्चंस, आईसीआई के पास्ट ईयर, एमटीपी, आरटीपी के सारे questions with updated solutions covered होते हैं, जिनसे आप ऑलमोस्ट सारे क्वेश्चन अगर प्रैक्टिस कर लोगे तो आपको आइडिया लग जाएगा आईसीआई किस तरह के क्वेश्चन पूछता है। नो गारंटी वो रिपीट होंगे, बट आपको आइडिया लग जाएगा, अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। साथ साथ इनकम टैक्स में भी हर चैप्टर के अंदर हम काफी सारे क्वेश्चंस करते हैं क्लास के अंदर, जिससे हमें आदत पड़ती है। बट क्लास में मैं क्वेश्चन कराऊं और आप करो वो सफिशिएंट नहीं है। मेन चीज क्या है, आप खुद क्वेश्चन करो तो आपके दिमाग में प्रोविजन क्लिक कर रहे हैं या नहीं। इसके लिए हम एक कॉन्सेप्ट चलाते हैं, रेगुलर Class test. Income tax के अंदर हमने एक थ्योरी बनाई है जो पिछले तीन चार बैचेस से इंप्लीमेंट कर रहे हैं। हफ्ते के अंदर अगर छह दिन क्लासेस हैं तो उसमें तीन से चार दिन आपके बाय डिफॉल्ट टेस्ट होते हैं, बहुत लंबे नहीं, दस दस मार्क्स के, जिसके अंदर मैं एक क्वेश्चन डिस्क्रिप्टिव मतलब प्रैक्टिकल क्वेश्चन और दो क्वेश्चन आपको एमसीक्यू, तीन क्वेश्चन एमसीक्यू दे देता हूं। ये क्लास टेस्ट हम बच्चों को क्लास में ही करवाते हैं, लाइव वाले बच्चों को उसी समय करवाते हैं। ये छोटा सा टेस्ट हार्डली सेवन मार्क्स का, एट मार्क्स का, टेन मार्क्स का टेस्ट अगर आप रेगुलर बेसिस पे करोगे तो आपके दो ऑब्जेक्टिव अचीव होंगे। पहली चीज, आपको खुद को प्रैक्टिकल क्वेश्चन करने की आदत पड़ेगी, आप खुद जज कर पाओगे कि मैं प्रैक्टिकल क्वेश्चन करते समय प्रोविजंस रिकॉल कर पा रहा हूं या नहीं, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। और दूसरी चीज, जैसे जैसे आप कोर्स में आगे बढ़ रहे हो पिछला भूलते नहीं चले जाओगे। एक वो जो फीफो मेथड चलता है ना, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, पहले पढ़ा पहले निकल जाएगा, वो निकलने नहीं जाएंगे हम आपके, क्योंकि आपकी रेगुलर टेस्ट लेंगे तो वो प्रोविजन हर थोड़े दिन बाद रिवाइज होगा। चैप्टर नंबर फाइव में चले गए आप तो चैप्टर नंबर वन टू थ्री फोर के टेस्ट चल रहे होंगे उधर से, और ये टेस्ट कोई प्री अनाउंस नहीं होंगे, ये इंप्लाइड है कि हफ्ते में से छह में से तीन दिन चार दिन तो आपका रेगुलर टेस्ट होगा। इन्हें बोलते हैं हम कॉन्सेप्ट ऑफ क्लास टेस्ट। इस तरीके से मैंने देखा है बहुत अच्छी प्रैक्टिस होती है उन बच्चों की जो सीरियसली इन टेस्ट को देते हैं और प्रोविजंस ज्यादा समय तक याद भी रहते हैं। थर्ड चीज है प्रोविजंस भूले कैसे। एक तो मैंने बता दिया रेगुलर टेस्ट देते रहोगे तो रिवाइज होता रहेगा। नेक्स्ट चीज है फिर भी आपका माइंड, क्योंकि एक साथ बहुत सारे प्रोविजंस आ रहे हैं हर चैप्टर के अंदर, आप कंसिस्टेंटली पढ़ रहे हो बाकी सब्जेक्ट के साथ, तो सर इसको रिवाइज कैसे करते रहे? बेस्ट तरीका होता है इसको, जब भी आपका पास टाइम आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर आपको रात को समय मिला, आप हमारे जो रिवीजन मैराथन्स हैं जो कि हमारे टिपिकली यूट्यूब चैनल पे होते हैं, जीएसटी का अपडेटेड मैराथन करंटली है, इनकम टैक्स का थोड़े दिन के अंदर अंदर अपलोड होने वाला है, आप साथ साथ उन मैराथन्स के अंदर उस चैप्टर को रिवाइज करते रहिए। एक चैप्टर करवाने में आपको क्लास में तीन या चार क्लासेस लगी हमें, ठीक है, वही चैप्टर आपका हार्डली आधे घंटे पौने घंटे के अंदर रिवीजन मैराथन के अंदर रिवाइज करा रखा होगा। तो आपको करना क्या है, आपको हर थोड़े दिन बाद वो रिवीजन वीडियो सुनते रहनी है, तो वो सारे कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में परमानेंटली रहेंगे। तो आप ये सोचोगे नहीं कि मुझे ये सब्जेक्ट कितनी बार रिवाइज करना है, क्योंकि आप बार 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 रिवाइज करते रहोगे तभी ये प्रोविजन दिमाग में रहेंगे। The only way to do taxation subject is through multiple revision, and her revision किताब की एक एक लाइन पढ़ के नहीं हो सकती, कुछ रिविजन आपको इस तरह से भी करनी पड़ेंगी। I am not saying किताब खोलनी नहीं, किताब खोलनी ऑब्वियसली, साथ साथ एक बार सेल्फ स्टडी करोगे, दो बार करोगे, बट एक दो बार से भी प्रोविजन याद नहीं होंगे तो रेगुलर बेसिस पर आपको उन वीडियोस को सुन सुनकर वो प्रोविजन रिवाइज होते जाएंगे। और लास्ट चीज, डिस्पाइट ऑल दी एफर्ट्स, जो सिट्टी पिट्टी गुल होती है Taxation subject में वो होती है लास्ट डे। डेढ़ दिन मिलते हैं और सिलेबस इतना सारा होता है, समझ में नहीं आता वो खोले कहां से, इतना सारा सिलेबस है तो कहां से शुरू करें। तो यहां पर आधे से ज्यादा बच्चे लैक कर जाते हैं। इसके लिए हमने एक कॉन्सेप्ट बनाया है फ्लो charts.
जीएसटी का जितना भी सिलेबस है वो हमारे 66 फ्लो charts के अंदर रैप्ड अप है। लास्ट टाइम अटेम्प्ट में 65 थे, इस बार एक और एक्स्ट्रा जोड़ा है मैंने 66। सिमिलरली इनकम टैक्स के हमने अप्रोक्सीमेटली 100 फ्लो charts बनाए हैं, तो 166 फ्लो charts में आपका पूरा सिलेबस कवर्ड है। These are colourful flow charts which basically cover the entire. मैं आपको एक बार फ्लो charts की झलक दिखाता हूं। हाँ जी, तो ये हमारे जीएसटी की फ्लो चार्ट बुक है जो अभी करंटली मैंने प्रिंटिंग के लिए भेजी है। तो आप जैसे देखेंगे कि कलरफुल फ्लो charts के थ्रू हमने हमारा सारा कोर्स जो है सी जीएसटी का वो इन charts के थ्रू डाल दिया है। तो आप अगर बार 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 अपनी बुक से रिवाइज करोगे तो आखिरी में डेढ़ दिनों में बिल्कुल रिवाइज कर ही नहीं सकते। आपको इन charts की हेल्प से रिवीजन करने में बहुत मजा आएगा। और ड्यूरिंग द कोर्स भी आप जो मल्टीपल रिविजन्स कर रहे हैं, आपने एक दो आ, जब क्लासेस चल रही हैं साथ में एक बार डिटेल में अपनी बुक पढ़ ली, उसके बाद जो बार बार रिवीजन करोगे वो फ्लो चार्ट से करो, फिर सेकंड रिवीजन जो डिटेल में करोगे क्लासेस के बाद वो अपनी बुक से करो, मगर उसके बाद जो बार बार विद एवरी पासिंग डे आपको पिछले चैप्टर्स के अंदर कॉन्फिडेंस कम हो रहा है, फ्लो चार्ट से करो। एक चैप्टर अगर हमारी बुक के अंदर 25 पेजेस का है तो उसको 3 या 4 फ्लो charts के अंदर हम पैकअप कर देते हैं। तभी पूरी जीएसटी का सिलेबस हमने 66 में और पूरा इनकम टैक्स का सिलेबस जो अलग अलग दो मॉड्यूल में आता है उसको 100 charts में रैप अप कर दिया है। हमारा जो मैराथन लेक्चर है वो भी इन्हीं charts की हेल्प से बनाया जाता है। तो दीज आर मतलब उन पे बहुत मेहनत लगी है हर चीज को कवर करने में, इन पे एक एक पॉइंट, एक एक सीबीडीटी सर्कुलर, सीबीआईसी सर्कुलर डालने में, मगर यू आर इंश्योर्ड दैट आपका कोई प्रोविजन मिस आउट नहीं होगा फ्लो चार्ट में। This is what will help you to score very good subject marks in taxation. पहली बार पढ़ते समय डिटेल में जाना है, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है, रेगुलर टेस्ट देने हैं, रिवीजन मल्टीपल करती रहनी है। कोई वो नहीं है, लिमिट नहीं है कि इतनी रिवीजन करूंगा। फ्लो चार्ट और मैराथन की हेल्प से जितनी रिवीजन कर सकते हो, साथ साथ हर रोज आपको लग रहा है आप चैप्टर नंबर 8 पर हो, पिछले चैप्टर भूल रहे हो, तो आधा घंटा लगा के रिवीजन मैराथन में बार बार रिवाइज कर लो। द आइडिया इज प्रोविजंस दिमाग में होने चाहिए, तभी उन्हें क्वेश्चन के अंदर अप्लाई कर पाओगे। This is all about the taxation subject. अगर आपका कोई डाउट है सब्जेक्ट के बारे में तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में या ऊपर दी गई इंस्टा आईडी में पूछ सकते हैं। और फिर से मैं आपको बता दूं, हमारा बैच इस समय स्टार्ट हो चुका है, ज्यादा टाइम वेस्ट मत कीजिए, आप जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लिए ताकि सिस्टमेटिक वे में आपका सिलेबस पूरा हो सके। मिलते हैं अगली वीडियो में। This was Sanchit Grover with you.